हेलो दोस्तों, welcome back to baby tales by Priya. आज हम सुनने वाले हैं एक चींटी और टिड्डा की कहानी। एक बार एक चींटी और टिड्डा था, दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे। गर्मियों के दिनों की बात है, टिड्डा धूप में आराम से खेल रहा था, मस्ती कर रहा था, नाच गा रहा था। तभी दूसरी तरफ जो चींटी थी वो बहुत कड़ी मेहनत कर रही थी। चींटी ना भोजन के दानों को इकट्ठा करके अपने बिल में जमा करती जा रही थी। तो टिड्डा ने जब ये सब देखा तो उसको कुछ समझ नहीं आया। उसने चींटी को आवाज़ दी और कहा, अरे चींटी, तुम ये सब क्या करने में लग गई हो? आओ ना मेरे साथ, हम दोनों खेलते हैं। तो चींटी ने कहा कि नहीं, मैं अभी नहीं आ सकती, अभी मैं सर्दियों के दिनों के लिए भोजन इकट्ठा कर रही हूँ। तो चींटी की बात सुनकर टिड्डा को हंसी आ गई। बोला, अरे अभी तो सर्दियों में कितना वक्त बाकी है, तुम क्या अभी से ही खाना जमा करने लग गई हो? ऐसा बोलकर टिड्डा तो वापस अपनी मस्ती में लग गया, पर चींटी वो मेहनत करती रही और खाना जमा करती रही। जब सर्दियों के दिन आए तो टिड्डा को कहीं पर भी कुछ भी खाने को मिल ही नहीं रहा था। वहीं दूसरी तरफ चींटी के पास बहुत सारा खाना इकट्ठा हो गया था। ये सब देख के टिड्डा को अपनी गलती का एहसास हुआ। तो ये कहानी हमें क्या सिखाती है कि हमें अभी आज के दिनों में कड़ी मेहनत करना चाहिए। अभी की हुई कड़ी मेहनत का फल हमें कल भी मिलता है। ओके।